पिछली वीडियो में हमने 80 क्यू क्यू बी के बारे में पढ़ा था, वो भी रॉयल्टी से रिलेटेड था। अब हम पढ़ने जा रहे हैं 80 आर आर बी, ये भी रॉयल्टी से ही रिलेटेड है, लेकिन ये दूसरी चीज का। तो स्टार्ट करते हैं हम 80 RRB, deduction in respect of royalty on patents. तो आप देखोगे 80 क्यू क्यू बी जो था वो भी था रॉयल्टी ऑफ ऑथर्स के रिलेटेड से, मतलब कि ऑथर अगर किसी ने कोई बुक लिखी है उस पर रॉयल्टी मिल रही है तो उससे रिलेटेड DEDUCTION. 80 RRB भी रॉयल्टी से ही रिलेटेड है, लेकिन ये पेटेंट से रिलेटेड की बात करता है। कहने का मतलब पेटेंट क्या होता है पहले आप ये जान लो। पेटेंट मतलब कि आपने कोई इन्वेंशन किया है और उस पे आपने एक, आपको पेटेंट मिल गया है, आपने उसको पेटेंट करवा लिया है कि अब कोई और उसको यूज नहीं कर सकता, कोई और यूज करेगा तो वो आपको पैसा देगा, रॉयल्टी के फॉर्म में वो मनी देगा कि मैं यूज कर लूं इसको, तब उस चीज को कहते हैं पेटेंट। कि भाई आपने कोई चीज बनाया, आपकी कोई चीज है, आपने उसको पेटेंट करवा लिया, पेटेंट करवा लिया तो अब दूसरा कोई भी उसको यूज करेगा तो वो उसके यूज करने के बदले में आपको पैसा देगा, तो वो होता है रॉयल्टी ऑन पेटेंट। तो उससे रिलेटेड DEDUCTION की बात करेगा 80 RRB। Who is entitled, मतलब कि किसको मिलेगा हम ये देख लेते हैं। An individual who is a resident of India, भाई वो इंडिविजुअल जो कि इंडिया के रेजिडेंट हो, इंडिया के रहने वाले हो। दूसरा अ पेटेंटी, भाई जाहिर सी बात है ये रॉयल्टी ऑन पेटेंट की बात हो रही है, तो पेटेंट, पेटेंटी का मतलब होता है जिसके पास पेटेंट हो, जिसने किसी चीज का पेटेंट कराया हो, तो a patentee. Third, in receipt of income by way of royalty in respect of a patent registered after 31st March 2003 under the Patents Act 1970। यहाँ पे इतने बड़े चार लाइन में लिखा है, इसका सिंपल सा कहने का मतलब ये है कि इनकम जिस रॉयल्टी के थ्रू आनी चाहिए वो उस पेटेंट के थ्रू होनी चाहिए जो कि रजिस्टर हुआ होना चाहिए पेटेंट्स एक्ट 1970 में, और कब, 31 मार्च 2003 के बाद रजिस्टर होना चाहिए। ठीक है, तो इसको देख लीजिए आप, रेजिडेंट ऑफ इंडिया होने चाहिए, पेटेंटी होने चाहिए, मतलब उनके पास पेटेंट होना चाहिए। तीसरा, पेटेंट्स एक्ट 1970 में उस पेटेंट को रजिस्टर करवाना होगा और 31 मार्च 2003 के बाद रजिस्टर कराए होने चाहिए, तो ही DEDUCTION मिलेगा 80 RRB में। अब हम देखेंगे quantum of deduction, यानी कि कितना DEDUCTION मिलेगा भाई 80 RRB में। अब देखो आप 80 क्यू क्यू बी में हमारे पास था कि दो तरीका था, एक परसेंटेज वाला और एक लमसम वाला। वहां पे 80 RRB में केवल एक ही तरीका है और बस वो आप, और उसमें भी मैक्सिमम लिमिट वही 80 क्यू क्यू बी वाला सेम है, यानी कि 3 लाख रुपीस। ठीक है, वहां दो फॉर्मूले थे 80 क्यू क्यू बी में, 80 RRB में बस एक फॉर्मूला है, होल ऑफ सच इनकम। कहने का मतलब जितना इनकम रॉयल्टी के थ्रू मिला है, जैसे पेटेंट के रॉयल्टी के थ्रू जितना इनकम मिला है वो, या फिर 3 lakh rupees, whichever is less. मान लो उनको पूरा इनकम मिला है 50,000 रुपीज, तो 50,000 और 3 लाख which ever is less, तो 50,000 का उनको पूरा पूरा DEDUCTION मिल जाएगा।
मान लो उन्होंने थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड इनकम मिला है तो भाई होल ऑफ सच इनकम में आ जाएगा थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड और थ्री लाख। अब बताओ इन दोनों में कौन सा लेस, तो थ्री लाख लेस, तो थ्री लाख का 80RRB में DEDUCTION मिल जाएगा। तो ऐसे आपको ध्यान रखना है, बस एक फॉर्मूला है। तो 80RRB royalty on patent से रिलेटेड DEDUCTION की बात करता है, किसको मिलता है, ये रेजिडेंट ऑफ इंडिया होने चाहिए, पेटेंटी होने चाहिए, और पेटेंट्स को पेटेंट्स एक्ट 1970 में थर्टी फर्स्ट मार्च 2003 के बाद रजिस्टर करवाना होना चाहिए, और quantum of deduction whole of such income, जितना इनकम मिला है, और three lakh rupees whichever is less. अब ये पेज नंबर 438 पे दिया हुआ है INCOME TAX की बुक पे, where a compulsory license is granted in respect of any patent under the Patents Act 1970, the income from royalty for deduction shall not exceed the amount of royalty under the terms and condition of a license settled by the controller under the Patents Act. भाई देखो, आपने पढ़ लिया कि क्या किसको मिलना है DEDUCTION, कितना DEDUCTION मिलना है। कुछ केसेस में कंपलसरी लाइसेंस, अ, जो है ग्रांट किया जाता है, ठीक है, मतलब पेटेंट्स के रिस्पेक्ट में कुछ लोगों को कंपलसरी लाइसेंस ग्रांट कर दिया जाता है। अब उस, उस केस में वो जो अमाउंट ऑफ रॉयल्टी है शेल not exceed, कहने का मतलब कि अमाउंट ऑफ रॉयल्टी जो है जो कि लाइसेंस के द्वारा सेटल किया गया है उससे ज्यादा एक्सीड नहीं कर सकता, ठीक है। मतलब अगर कंपलसरी लाइसेंस नहीं ग्रांट हुआ है तो, तो फिर वो रख सकते हैं ऐसे अमाउंट, लेकिन जहां पे कंपलसरी लाइसेंस ग्रांट हो गया है वहां पे रॉयल्टी फॉर DEDUCTION एक्सीड नहीं करेगा रॉयल्टी के अमाउंट को under the terms and condition of a licence settled by the controller under the patent act. मतलब कि पेटेंट एक्ट के जो कंट्रोलर ने जो, अ, अमाउंट ऑफ रॉयल्टी सेट किया होगा टर्म्स एंड कंडीशन में लाइसेंस के, उस अमाउंट से ज्यादा, अ, इनकम फ्रॉम रॉयल्टी DEDUCTION के लिए एक्सीड नहीं करना चाहिए। अब if income is earn outside India, अब आप वापस से 80QQB वाले में जाओ, अगर आपने वीडियो नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, आप देखना कि जब इनकम इंडिया के बाहर अर्न होती थी तो उसमें क्या मैंने बताया था। भाई सिंपल सी एक चीज थी, 80QQB में हमने पढ़ा था कि जब भी इनकम आउटसाइड इंडिया अर्न हो रही है तो 6 महीने के, मतलब कि प्रीवियस ईयर के एंड होने के 6 महीने के अंदर जितना पैसा हिंदुस्तान में, इंडिया में वापस आया है केवल उतने ही अमाउंट का DEDUCTION मिलता था। ये हमने पढ़ा था 80QQB में। वही सेम चीज बिना एक भी वर्ड चेंज के 80RRB में भी वही चीज बोला है। देखो आप, if income is earned outside India, so much of the income shall be taken into account for the purpose of deduction as is brought in India into India by or on behalf of the assessee in convertible foreign exchange within 6 months from the end of previous year or within the period extended by competent authority. भाई सिंपल सी चीज, एकदम 80QQB वाला ही लगेगा जब इनकम बाहर से आएगा। तो देख लो आप इसको फिर से एक बार, जब मान लो कि आपकी इनकम, अ, जैसे आपने पेटेंट पे रॉयल्टी करवाया हुआ है, सॉरी, अ, आपने किसी चीज का पेटेंट कराया हुआ है, आपको उस पर रॉयल्टी मिला, इनकम मिला, ठीक है। अब वो इनकम मिला आपको छह लाख रुपए, वो ध्यान से समझना इस चीज को आप, वो इनकम मिला आपको छह लाख रुपए और छह लाख मिला आपको यूएसए में, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में, ठीक है। आपने छह महीने के अंदर, यानी कि प्रीवियस ईयर एंड कब होता है, इकतीस मार्च को, और, आ, उसके बाद कब स्टार्ट होता है, तो अप्रैल से, तो अप्रैल से आप गिनो अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, यानी कि सितंबर के एंड तक जितना पैसा कन्वर्टिबल फॉरेन एक्सचेंज के थ्रू हिंदुस्तान में, इंडिया में आ चुका होगा, उतना अमाउंट ही डिडक्शन के लिए आप कंसिडर करोगे। तो जैसा कि हम ये केस ले रहे थे कि जैसा कि हम ये केस ले रहे थे कि छह लाख रुपए उन्होंने यूएसए में अर्न किया है, ठीक है, किसके थ्रू, ये रॉयल्टी ऑन पेटेंट के थ्रू, मतलब कि पेटेंट का जो रॉयल्टी कराया था उस पर इनको इनकम मिला है छह लाख रुपए। अब उन्होंने कन्वर्टिबल फॉरेन एक्सचेंज के थ्रू इंडिया में केवल और केवल चार लाख ला पाए हैं वो छह महीने के अंदर, विद इन सिक्स मंथ। देखो आप, छह लाख रुपए उन्होंने यूएसए में अर्न किए रॉयल्टी ऑन पेटेंट के थ्रू, कन्वर्टिबल फॉरेन एक्सचेंज के थ्रू छह महीने के अंदर वो केवल छह लाख में से चार लाख रुपए ही लेके आ पाए। तो अब जब आप quantum of deduction, यानी कि जब आप डिडक्शन कैलकुलेट करोगे इस पे, भाई डिडक्शन क्या होता है हमारा 80RRB में होल ऑफ सच इनकम और थ्री लाख रुपीस, मतलब कि पूरा इनकम या फिर तीन लाख रुपए। तो यहाँ पे आप पूरे इनकम में छह लाख लोगे कि चार लाख लोगे? भाई चार लाख लोगे। क्यों? ऐसे तो हम पूरी इनकम लेते हैं भाई, अगर हिंदुस्तान में, इंडिया में अर्न की गई है अमाउंट तो, तो फिर पूरा पूरा यहाँ छह लाख लिख दो, लेकिन वही छह लाख यूएसए में अर्न की गई है, अगर ये छह लाख पूरा आ गया होता छह महीने के अंदर, हाँ तो हम पूरा ले लेते, लेकिन यहाँ पे यूएसए से इंडिया में कन्वर्टेबल फॉरेन एक्सचेंज के थ्रू छह महीने के अंदर केवल चार लाख रुपए आए, तो अब हम होल ऑफ सच इनकम की जगह पे छह लाख नहीं मानेंगे, चार लाख मानेंगे, तो चार लाख और three lakh rupees, whichever is less, तो लेस ये थ्री लाख है, which ever is less, ठीक है। अगर इंडिया में अर्न की गई होती छह लाख तो हम यहाँ सीधे सीधे लिख देते सिक्स लाख और थ्री लाख, लेकिन इंडिया के बाहर अर्न की गई है तो हम ये देखेंगे कि कितना पैसा छह महीने के अंदर कन्वर्टेबल फॉरेन एक्सचेंज के थ्रू इंडिया में आया है, तो यहाँ आया था छह लाख में से केवल चार लाख, तो अब whole of such income, whole of such income की जगह पे हम सिर्फ चार लाख लिखेंगे, तो चार लाख और three lakh, which ever is less. तो ये हो गया जब इनकम इंडिया के बाहर अर्न होगा। लास्ट है conditions for deduction under 80RRB।
The assessee must furnish a certificate in the prescribed form duly signed by the prescribed authority along with the, अच्छा एक सेकंड, यहाँ पे एक और चीज लिखा था, और within the period extended by competent authority. जैसा कि पिछली बार ये बताया था, या तो छह महीने या फिर कोई अगर पीरियड मान लो जो कॉम्पिटेंट अथॉरिटी है जिसके पास ये पावर है कि वो समय को आगे बढ़ा दे, तो वो कॉम्पिटेंट अथॉरिटी अगर उसने कोई पीरियड बढ़ा दिया है तो उस पीरियड तक, या तो छह महीने तक प्रीवियस ईयर के एंड के बाद छह महीने तक, या फिर जो पीरियड अगर बढ़ाया गया है कॉम्पिटेंट अथॉरिटी के थ्रू तो वहाँ तक। अब हम पढ़ेंगे conditions for deduction. The assessee must furnish a certificate in the prescribed form duly signed by the prescribed authority along with the return of income. मतलब असेसी एक सर्टिफिकेट फर्निश करेंगे प्रिस्क्राइब्ड फॉर्म में, जो कि साइन करेंगे प्रिस्क्राइब्ड अथॉरिटी, मतलब जिसके पास वो पावर होगी, और रिटर्न ऑफ इनकम के साथ लगाएँगे। Second point, if income is earned outside India, the assessee must furnish a certificate in the prescribed form from the prescribed authority along with return of income. अगर इनकम इंडिया के बाहर अर्न हो रही है तो असेसी को एक सर्टिफिकेट लगाना होगा प्रिस्क्राइब्ड फॉर्म में, प्रिस्क्राइब्ड अथॉरिटी से लेकर और रिटर्न ऑफ इनकम के साथ उस फॉर्म को लगाना होगा अपने। अब हम पढ़ने जा रहे हैं 80TTA। 80TTA क्या कहता है? Deduction in respect of interest on savings account. मतलब कि आपने बैंक में सेविंग अकाउंट खुलवाया हुआ है तो उस पर आप जानते हो कि इंटरेस्ट मिलता है, तो उस इंटरेस्ट से रिलेटेड भी DEDUCTION है, वो है 80TTA में। और आप ध्यान रखना 80TTA में केवल नॉन सीनियर सिटीजन के लिए होगा। कहने का मतलब ये 80TTA केवल बिलो 60 इयर्स के लिए है, बिलो 60 इयर्स के जो पर्सन है उनके लिए, ठीक है। और जो 60 के अबव है यानी कि सीनियर सिटीजन है उनके लिए एक अलग DEDUCTION है, वो भी हम पढ़ेंगे इस वीडियो में आगे, ठीक है। तो पहला पॉइंट तो ये होगा कि ये क्या होता है deduction, interest on saving account के लिए। सेविंग अकाउंट पे जो इंटरेस्ट मिला उसका DEDUCTION मिलेगा 80TTA में। Who is entitled, किसको मिलेगा ये? तो इंडिविजुअल को और हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली दोनों को ही मिलेगा, ठीक है। Next point, deduction shall be allowed in respect of interest on deposit in a saving account with. इस, इस लाइन का कहने का मतलब है कि DEDUCTION, DEDUCTION तब अलाउ होगा इंटरेस्ट ऑन डिपॉजिट से, मतलब कि जब सेविंग अकाउंट का जो इंटरेस्ट मिलता है उससे रिलेटेड DEDUCTION तब अलाउ होगा जब वो डिपॉजिट जो है सेविंग अकाउंट का वो इन तीन जगहों में होना चाहिए। पहला बैंक के साथ, दूसरा cooperative society engaged in carrying on the business of banking, मतलब कोऑपरेटिव सोसाइटी जो कि बैंकिंग बिजनेस से इंगेज, बैंकिंग बिजनेस में इंगेज है, उससे, उससे अगर आप जुड़े हुए हो, उसमें अगर आपका डिपॉजिट है और सेविंग अकाउंट है तब मिलेगा। लास्ट, पोस्ट ऑफिस में जब आपका सेविंग अकाउंट है तो वहाँ से जो इंटरेस्ट मिल रहा है उससे रिलेटेड DEDUCTION, ठीक है। तो DEDUCTION कब अलाउ होगा? जब interest on deposit in saving account, जहाँ पे सेविंग अकाउंट आपका बैंक के साथ हो या कोऑपरेटिव सोसाइटी के साथ हो या फिर पोस्ट ऑफिस के साथ हो, तो वहाँ पे जो इंटरेस्ट मिलेगा सेविंग अकाउंट के थ्रू उसका DEDUCTION मिलेगा नॉन सीनियर सिटीजन को जो कि 60 साल से कम के होंगे।
Quantum of deduction इसका कितना है? होल ऑफ सच इनकम और ten thousand rupees whichever is less, मतलब कि जितना इंटरेस्ट मिला होगा वो। और यहाँ ध्यान रखना, यहाँ पे सिर्फ डिपॉजिट विथ सेविंग अकाउंट की बात है बस, और कोई अकाउंट के साथ नहीं, मतलब एफडी फिक्स डिपॉजिट की बात नहीं कर रहा है। यहाँ पे केवल सेविंग अकाउंट के जो इंटरेस्ट मिल रहा है, तो होल ऑफ सच इनकम और ten thousand rupees whichever is less, तो पूरा इंटरेस्ट मिलेगा वो यहाँ पे रख देना आप, और ten thousand rupees whichever is less उतना आपको 80 TTA में DEDUCTION मिलेगा। जैसे मान लो कि इंटरेस्ट ऑन सेविंग्स बैंक पे आपको मिल गया है, अ, सात हजार रुपए, तो यहाँ आप लिखना सेवन थाउजेंड और ten thousand rupees whichever is less, तो सात हजार कम है उतना मिल जाएगा। मान लो आपको बारह हजार रुपए इंटरेस्ट मिला है, तो होल ऑफ सच इनकम में आप लिखोगे ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज, तो ट्वेल्व थाउजेंड और ten thousand whichever is less, तो टेन थाउजेंड कम होगा तो टेन थाउजेंड का DEDUCTION मिल जाएगा। Note this deduction is not for senior citizen, वो मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया है कि 80 TTA केवल नॉन सीनियर सिटीजन के लिए, ठीक है। ये भी आपको पेज नंबर 438 पे INCOME TAX की एच सी मेहरोत्रा बुक में मिलेगी। एक पॉइंट ये लास्ट है 80 TTA का, ये भी आप देख लो। Where the savings account is held by और on behalf of firm, AOP मतलब कि एसोसिएशन ऑफ पर्सन और BOI body of individual, no deduction shall be allowed, no deduction shall be allowed in respect of such income to any partner of the firm और मेंबर्स ऑफ एओपी यानी कि एसोसिएशन ऑफ पर्सन और बॉडी ऑफ इंडिविजुअल। भाई देखो, हमने ऑलरेडी यहाँ पढ़ रखा था कि किसको मिल रहा है ये DEDUCTION, एक इंडिविजुअल को या फिर हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली को, बस। अब अगर सेविंग अकाउंट किसी फर्म का है या फिर फर्म के बिहाफ पे है और उसको इंटरेस्ट मिल रहा है उस फर्म को, तो वो DEDUCTION नहीं क्लेम कर सकता है 80 TTA में, पहला पॉइंट। दूसरा, अगर कोई एसोसिएशन ऑफ पर्सन्स है, उसका अगर सेविंग्स अकाउंट है बैंक में और उससे रिलेटेड इनकम उसके किसी भी मेंबर को मिल रहा है, तो फिर वो भी DEDUCTION नहीं ले सकता है क्योंकि वो एसोसिएशन ऑफ पर्सन का अकाउंट है उसमें। वैसे ही बॉडी ऑफ इंडिविजुअल का भी अगर कोई सेविंग्स अकाउंट है और उस पर इंटरेस्ट मिल रहा है उसके मेंबर को, तो भी DEDUCTION नहीं मिलेगा 80 TTA में। तो ध्यान रखना आप ये चीज, केवल इंडिविजुअल को और एचयूएफ को मिलेगा। फर्म के पार्टनर, फर्म में जैसे पार्टनर होते हैं तो पा-, अगर फर्म का सेविंग अकाउंट है और उस पर इंटरेस्ट मिल रहा है तो उसके पार्टनर नहीं क्लेम कर सकते हैं कि मुझे भी यहाँ पे DEDUCTION दो, नहीं ले सकते हैं। एओपी में भी अगर एसोसिएशन ऑफ पर्सन के मेंबर हैं वो भी क्लेम कर रहे हैं तो नहीं ले सकते हैं। बॉडी ऑफ इंडिविजुअल का भी सेविंग अकाउंट है और वो इंटरेस्ट मिल रहा है तो उनके मेंबर क्लेम कर रहे हैं तो नहीं मिलेगा उनको। अब हम पढ़ने जा रहे हैं 80 TTB। अभी जब हमने 80 TTA पढ़ा था तो मैंने बताया कि वो इंटरेस्ट ऑन सेविंग अकाउंट से रिलेटेड है, लेकिन वो बिलो 60 ईयर्स के लिए, सीनियर सिटीजन के लिए नहीं है। तो सीनियर सिटीजन को क्या आप छोड़ दोगे? नहीं, सीनियर सिटीजन को भी मिलता है, वो है 80 TTB में। 80 TTB क्या कहता है? Deduction in respect of interest on deposits in case of senior citizen. अब सबसे पहली चीज तो आप ये नोट करो कि 80 TTA में बाकायदा ये मेंशन किया हुआ था कि सिर्फ सेविंग अकाउंट पे मिलेगा, ठीक है।
यहाँ साफ साफ लिखा हुआ था सेविंग्स अकाउंट, लेकिन 80TTB में लिखा है इंटरेस्ट ऑन डिपॉजिट्स, ठीक है, मतलब सिर्फ सेविंग अकाउंट से नहीं मिलेगा, और भी कुछ चीजें होती हैं उसके साथ भी मिलेगा, वो मैं आगे अभी बताऊंगा, ठीक है। तो deduction in respect of interest on deposit in case of senior citizen, मतलब कि अगर कहीं डिपॉजिट किया है और उससे रिलेटेड इंटरेस्ट मिल रहा है सीनियर सिटीजन को, तो वो DEDUCTION क्लेम करेंगे 80TTB में, पहली चीज। दूसरा, who is entitled, मतलब कि किसको मिलेगा ये, तो और सीनियर सिटीजन, तो वो तो वैसे भी हमें पता है कि 80TTB एक सीनियर सिटीजन को ही मिलेगा। Deduction shall be allowed in respect of interest on deposits with, तो पहले तो मैंने अभी कहा था ना आपसे कि यहाँ डिपॉजिट का मतलब सिर्फ सेविंग अकाउंट के साथ डिपॉजिट नहीं है, तो किसके किसके साथ है वो देख लीजिए। डिपॉजिट से यहाँ कहने का मतलब है अगर सेविंग अकाउंट किसी बैंक में सेविंग अकाउंट का है डिपॉजिट तो भी इंटरेस्ट मिलेगा, तो भी उनको DEDUCTION मिलेगा 80TTB में, ठीक है। अगर उन्होंने कोई फिक्स डिपॉजिट करवाया हुआ है बैंक में, उससे रिलेटेड कोई इंटरेस्ट मिला है तो भी सीनियर सिटीजन 80TTB में क्लेम कर सकते हैं। तो ये पॉइंट ध्यान रखिएगा आप कि 80TTA में केवल सेविंग्स अकाउंट से रिलेटेड DEDUCTION मिलेगा, सेविंग्स अकाउंट के इंटरेस्ट से रिलेटेड DEDUCTION मिलेगा इंडिविजुअल को, लेकिन 80TTB में सीनियर सिटीजन को इन, अ, DEDUCTION तो मिलेगा, लेकिन वो सेविंग अकाउंट से भी रिलेटेड मिलेगा, फिक्स्ड डिपॉजिट से भी रिलेटेड मिलेगा, रिकरिंग डिपॉजिट से भी रिलेटेड मिलेगा, ठीक है। तो अब हम ये देख लेते हैं DEDUCTION कब अलाउ होगा, जब उनका इंटरेस्ट ऑन डिपॉजिट, मतलब ये सब जो डिपॉजिट होता है वो किसके साथ होगा, तो वो सेम है कि जैसे वहां पे बैंक के साथ इन्होंने डिपॉजिट किया है अगर एफडी में या सेविंग अकाउंट में, तो और उसका इंटरेस्ट मिल रहा है तो भी उनको DEDUCTION मिलेगा। सेकेंड पॉइंट में कि अगर cooperative society engaged in carrying on the business of banking, मतलब कोई कोऑपरेटिव सोसाइटी है बैंकिंग बिजनेस में इंगेज है और उसमें किसी सीनियर सिटीजन ने सेविंग अकाउंट में डिपॉजिट किया है, फिक्स्ड डिपॉजिट में किया है डिपॉजिट और उस पर इंटरेस्ट मिल रहा है तो भी DEDUCTION क्लेम कर सकते हैं, और पोस्ट ऑफिस में भी डिपॉजिट किया है तो क्लेम कर सकते हैं। तो ध्यान दीजिए यहां तक हमने क्या क्या पढ़ा कि 80TTB interest on deposit से रिलेटेड तो मिलेगा DEDUCTION, लेकिन सिर्फ और सिर्फ सीनियर सिटीजन को, क्योंकि नॉन सीनियर सिटीजन को 80TTA में मिल चुका है। किसको मिलेगा ये, तो वो यहीं पे हेडिंग से पता चल गया आपको, सीनियर सिटीजन को। DEDUCTION इंटरेस्ट ऑन डिपॉजिट से रिलेटेड है, किससे, सेविंग्स अकाउंट से रिलेटेड, फिक्स्ड डिपॉजिट से रिलेटेड, रिकरिंग डिपॉजिट से रिलेटेड। कहां पे डिपॉजिट किए होंगे तो बैंक में, कोऑपरेटिव सोसाइटी में और पोस्ट ऑफिस में। तब quantum of deduction कितना कहता है, होल ऑफ सच इनकम और rupees fifty thousand whichever is less. अब देखो भाई, नॉन सीनियर सिटीजन थे तो केवल दस हजार रुपए मैक्सिमम लिमिट थी, लेकिन सीनियर सिटीजन है ना ये, तो इस वजह से इनको fifty thousand rupees maximum limit मिलेगी। कहने का मतलब अब यहाँ पे होल ऑफ सच इनकम में मान लो दिया हुआ है सिक्सटी थाउजेंड रुपीज, मान लो पहले आपकी फोर्टी थाउजेंड रुपीज दे रखा है तो फोर्टी थाउजेंड और fifty thousand whichever is less, तो पूरे के पूरे फोर्टी थाउजेंड का DEDUCTION मिल जाएगा। मान लो सिक्सटी थाउजेंड रुपीज उनको इंटरेस्ट मिला था तो सिक्सटी थाउजेंड और rupees fifty thousand whichever is less, तो भाई साठ हजार और पचास हजार में पचास हजार कम है तो पचास हजार का DEDUCTION मिल जाएगा। तो ध्यान रखना आप, 80TTA में केवल दस हजार मैक्सिमम लिमिट है और 80TTB में फिफ्टी थाउजेंड मैक्सिमम लिमिट है। और लास्ट पॉइंट वो भी सेम है जो कि हमने टीटीए में पढ़ा है, फिर भी आप देख लो कि जहां पे where the account is held by और on behalf of firm AOP, association of person or body of individual, no deduction shall be allowed in respect of such income to any partner of the firm or any members of the AOP, यानी कि association of person or body of individual. Same वही पॉइंट जो टीटीए में पढ़ा था। मतलब क्या पढ़ा था हमने कि भाई अगर कोई अकाउंट एक फर्म के बिहाफ पे है या फर्म का ही अकाउंट है, सेविंग अकाउंट, और उसके पार्टनर कहें कि भाई इंटरेस्ट मिल रहा है तो मैं क्लेम करूंगा, तो नहीं क्लेम कर सकते, क्योंकि अकाउंट तो फर्म का है ना। एओपी, अगर एसोसिएशन ऑफ पर्सन का कोई अकाउंट है बैंक में, ठीक है, अब उसके मेंबर जाके क्लेम करने लगे कि मुझे भी चाहिए DEDUCTION, तो नहीं ले सकते। वैसे ही बॉडी ऑफ इंडिविजुअल के भी मेंबर नहीं क्लेम कर सकते, ये सिर्फ और सिर्फ इंडिविजुअल के लिए है जो कि सीनियर सिटीजन है, ठीक है। अब एक्सप्लेनेशन में senior citizen means any individual resident in India who is of the age of 60 years और more at any time during the relevant previous year. तो भाई जैसा कि बताया था 80TTA में जो 60 साल से कम के पर्सन है उनका आएगा DEDUCTION, 80TTB में जिनकी उम्र 60 इयर्स हो या फिर 60 ईयर्स से ज्यादा हो उसको वो सीनियर सिटीजन माना जाएगा और उसको 80TTB में DEDUCTION मिलेगा।